नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये हमारा वेल्डर ट्रेड का ऑफिशियल पेपर है जो कि वर्ष 2020 में पूछा गया था। तो ये हमारा जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वही हमारा ऑफिशियल पेपर है। और पिछले साल किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, आइए हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं DGT all India trade computer based test 2020, ये हमारा वेल्डर ट्रेड का है, जिसमें कि हमारा पहला क्वेश्चन है what is the name of the semi circular deposit on a weld bead, यानी कि वेल्ड बीड पर अर्ध परिपत्र को जमा करने वाले का नाम क्या है? तो उसका नाम होता है रेनफोर्समेंट, यानी कि सुदृढ़ीकरण। ठीक, अगला जो हमारा क्वेश्चन है, अब यहाँ पर हमारा दूसरा क्वेश्चन है which nozzle shown in figure requires replacement of nozzle. चित्र में दिखाया गया कौन से नोजल की प्रतिस्थापना की आवश्यकता है? तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन है what is the type of the clamp. Clamp का ये जो फिगर दिखाया गया है यह कौन सा प्रकार है? तो ये हमारा कहलाता है सी क्लैंप। यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा सी की तरह बनता है, तो ये हमारा सी क्लैंप कहलाएगा। अगला है चौथा क्वेश्चन कि which part of hammer fits into the handle for its rigidity. हथौड़े का कौन सा हिस्सा इसकी कठोरता को संभालने के लिए इसके हैंडल में फिट किया जाता है? तो ये जो फिट किया जाता है वो रहता है हमारा वेज। पांचवा क्वेश्चन है which is the hottest point in a oxyacetylene flame. Oxyacetylene ज्वाला में सबसे गर्म बिंदु कौन सा होता है? तो सबसे गर्म बिंदु जो होता है 300 से 3200 डिग्री सेल्सियस होता है। छठा क्वेश्चन है what is the method to produce a straight bevelled cut. Straight bevelled cut बनाने की विधि क्या है? तो ये जो बनाने की विधि रहता है यह रहता है कि using two straight bar clamped as a guide, एक गाइड के रूप में दो सीधे बार का प्रयोग करना। सतवां यहाँ पर क्वेश्चन है what is the name of joint if two members welded in same plate. यदि एक ही लेवल में दो मेंबर्स को वेल्ड किया जाता है तो जॉइंट का नाम क्या है? तो यह कहलाता है हमारा बट जॉइंट। तो बट जॉइंट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा अगला क्वेश्चन है वह है कि what is the metal used to make earth clamp in a welding machine. Welding machine में अर्थ क्लैंप बनाने के लिए किस धातु को उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है कॉपर एलॉय। तो कॉपर एलॉय यानी कि तांबा मिश्र धातु का यूज किया जाता है।
नौवां क्वेश्चन है, what should be the angle for a double bevel butt joint. Double bevel butt joint के लिए कोण क्या होना चाहिए? तो देखिए डबल बेवल बट जॉइंट में जो एंगल होता है वो रहता है 45 डिग्री, यानी कि 45 डिग्री यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दसवां क्वेश्चन है, which one of the following is use to convert AC to DC supply in a welding machine. Welding machine में एसी से डीसी सप्लाई में परिवर्तित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है रेक्टिफायर सेट। तो रेक्टिफायर सेट का प्रयोग किया जाता है वेल्डिंग में एसी को डीसी में चेंज करने के लिए। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, which type of polarity used in bare wire electrode. नंगे तार पर इलेक्ट्रोड में किस प्रकार की ध्रुवता का उपयोग किया जाता है? तो देखिए पोलैरिटी के बारे में हमने आपके लिए एक स्पेशल वीडियो भी बना के भेजा था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर नहीं देखे हैं तो उसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। पोलैरिटी के बारे में वहाँ पर आपका पूरा का पूरा डाउट खत्म हो जाएगा। अब देखिए अगला है कि यही कि नंगे तार इलेक्ट्रोड में किस प्रकार की ध्रुवता का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए यूज किया जाता है स्ट्रेट पोलैरिटी, यानी कि सीधी ध्रुवता का यूज किया जाता है। बारह नंबर का क्वेश्चन है, what is the easiest position to weld. Weld करने के लिए सबसे आसान विधि कौन सी होती है? तो देखिए जो हमारा फ्लैट होता है, फ्लैट में हमें वेल्ड करना ज़्यादा आसान होता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब है अगला क्वेश्चन तेरह नंबर का, which arc length produce popping sound. किस आर्क की लंबाई कड़क ध्वनि उत्पन्न करती है? तो जो आर्क की लंबाई कड़क ध्वनि उत्पन्न करती है वो रहता है शॉर्ट आर्क लेंथ। लघु आर्क की लंबाई जो होती है वह कड़क ध्वनि उत्पन्न करती है। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, what should be the bevel angle for edge preparation of six M M thick pipe welding. छः एम एम मोटी पाइप वेल्डिंग की एज को बनाने के लिए बेवल कोण क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर जो बेवल कोण होता है वो रहता है हमारा तीस से पैंतीस डिग्री। अगला है, which size of C C M S filler rod is to be used to bevelling plate of welding plate of eight M M thick with V edge preparation. C M M S filler rod के किस प्रकार के वेल्डिंग के लिए आठ एम एम मोटी वेल्डिंग प्लेट जिससे वी आकार का एज बनाने के लिए यूज किया जाता है वो कौन सा रहता है? तो रहता है फाइव एम एम। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, five point zero M M का व्यास यहाँ पर रहना चाहिए। सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि which is used in welding process is subjected to weld decay effect. Welding प्रक्रिया में किस तत्व को वेल्ड क्षय दोष के अधीन किया जाता है? तो वो रहता है हमारा स्टेनलेस स्टील। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, स्टेनलेस स्टील। अब देखिए यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है, what type of edge preparation is needed for gas welding a pipe with wall thickness six M M. Wall की मोटाई छः एम एम के साथ एक पाइप को गैस वेल्डिंग के लिए किस प्रकार की एज की तैयार की आवश्यकता होती है? तो ये जो रहता है वो रहता है हमारा सिंगल वी. तो सिंगल वी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of blast bit of an discard electrode. एक खारिज इलेक्ट्रोड के अंतिम बिट का नाम क्या है? तो एक खारिज इलेक्ट्रोड के अंतिम बिट का जो नाम रहता है वो रहता है स्टब एंड। तो स्टब एंड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, what is the term for the depth of fusion from the surface of the weld metal plate. यानी कि वेल्ड मेटल प्लेट की सतह से फ्यूजन की गहराई के लिए शब्द क्या है? तो ये जो शब्द है वो है हमारा पेनिट्रेशन। तो पेनिट्रेशन है यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए अगला जो हमारा कह रहा है यहाँ पर, what is the process of hot welding joint rapidly impaired to relieve internal stress. आंतरिक तनाव को दूर करने के लिए गर्म करने की कौन सी प्रक्रिया है? तो ये कहलाता है हमारा पिनिंग कहलाता है। पिनिंग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है, what is NDT method using sound as a source. स्रोत के रूप में ध्वनि को उपयोग करते हुए एनडीटी विधि क्या है? तो एनडीटी जो विधि रहता है ये हमारा रहता है स्टेथोस्कोपिक टेस्ट। स्टेथोस्कोपिक टेस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बाईस नंबर क्वेश्चन है, how many stage are there in visual inspection in NDT. NDT में दृश्य निरीक्षण में कितने अवस्थाएं होती हैं? इसमें रहती हैं तीन स्टेज। तेईस नंबर के यहाँ पर क्वेश्चन है, what is the test in which the weld quality is tested without destroying the job. वह कौन सी टेस्ट है जिसमें जॉब को नष्ट किए बिना वेल्ड गुणवत्ता का परीक्षण किया जाता है? तो ये हमारा कहलाता है non destructive test. Non destructive test यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला चौबीस number question, what type of joint are made by the groove weld in GMA welding. यानी कि जीएमए वेल्डिंग में ग्रूव वेल्ड द्वारा किस प्रकार के ज्वाइंट बनाए जाते हैं? तो ये जो ज्वाइंट बनाए जाते हैं वह बट वेल्ड ज्वाइंट बनाए जाते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in the submerged arc welding. ये जो सबमर्ड आर्क वेल्डिंग दिख रहा है इसमें जो एक्स पार्ट दिखाया गया है ये वाला, ये कौन से भाग को बता रहा है? तो ये बताता है आपका ऑटो टार्च है ये हमारा। ठीक, अगला है हमारा छब्बीस नंबर का क्वेश्चन, कह रहा है यहाँ पर what is the name of part mark X in G M A W wire feed unit. यानी कि G M A W wire feed unit में जो भाग यक्स है उसका नाम क्या है? तो ये जो भाग यक्स है इसका नाम है वायर फीड रोलर। तो वायर फीड रोलर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, what type of safety equipment is worn with checking the welding joint of a overhead centre sorry overhead crane frame. Overhead crane frame के लिए वेल्डिंग जॉइंट की जांच करते समय किस प्रकार के सुरक्षा उपकरण पहने जाते हैं? इसके लिए जो सुरक्षा उपकरण पहने जाते हैं वो रहते हैं हमारे हेलमेट। तो हेलमेट यानी कि ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, how the fill wire is fed in the G M A W welding process. Filler wire को जी एम ए वेल्डिंग प्रक्रिया में कैसे फीड किया जाता है? तो ये जो फीड किया जाता है ये ऑटोमेटिकली फीड किया जाता है। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is a non consumable electrode of high melting point used in T I G welding. T I G welding में उच्च गलनांक का नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कौन सा होता है? तो ये रहता है हमारा टंगस्टन इलेक्ट्रोड जो रहता है। तीस नंबर का क्वेश्चन है, what crystal rod is used in laser beam welding. Laser beam welding में किस क्रिस्टल रॉड का यूज किया जाता है? तो जो लेजर बीम वेल्डिंग रहता है उसमें जो क्रिस्टल रॉड यूज किया जाता है वह रूबी क्रिस्टल रॉड यूज किया जाता है। इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, what type of metals joined in friction welding. Friction welding में किस प्रकार के मेटल जोड़े जाते हैं? तो फ्रिक्शन वेल्डिंग में जो मेटल जोड़े जाते हैं वह हमारा डिसिमिलर मेटल जोड़े जाते हैं, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो मेटल होते हैं उनको जोड़ने के लिए हम लोग यूज करते हैं फ्रिक्शन वेल्डिंग। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, which welding process does not require to supply the external heat. किस वेल्डिंग प्रक्रिया में बाहरी ऊष्मा की आपूर्ति की आवश्यकता नहीं होती है? तो जिस वेल्डिंग प्रक्रिया में बाहरी ऊष्मा की आपूर्ति की आवश्यकता नहीं होती है वो हमारा रहता है friction welding. Friction welding option number भी यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which welding process where a nugget is formed in the weld joint. Weld joint में वेल्डिंग प्रक्रिया में नगेट का निर्माण करती है, जो नगेट का निर्माण करती है वह रहता है spot welding. Option number B यहाँ पर सॉरी सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पॉट वेल्डिंग। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, which electrode is movable in spot welding. Spot welding में कौन सा इलेक्ट्रोड घूमने वाला होता है? तो स्पॉट वेल्डिंग में जो इलेक्ट्रोड घूमने वाला होता है वो रहता है अपर इलेक्ट्रोड। तो अपर इलेक्ट्रोड यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, what material is use to make electrode in spot welding. Spot welding में इलेक्ट्रोड बनाने के लिए किस सामग्री का यूज किया जाता है? तो स्पॉट वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड बनाने के लिए जो मटेरियल यूज किया जाता है वो रहता है कॉपर एलॉय का इलेक्ट्रोड। तो कॉपर मिश्रित धातु इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है स्पॉट वेल्डिंग में। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, which process is use to cut stainless steel metal. Stainless steel धातु को काटने के लिए किस प्रक्रिया का यूज किया जाता है?
तो यहाँ पर देखिए कि स्टेनलेस स्टील धातु को काटने के लिए जो प्रक्रिया यूज की जाती है वो हमारा रहता है प्लाज्मा आर्क कटिंग प्रोसेस। तो प्लाज्मा आर्क कटिंग प्रोसेस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए हमारा सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, which is the process to paint with dot dot, यहाँ पर पता नहीं क्या था कि इलेक्ट्रोड स्टैटिक चार्जिंग द्वारा कणों के साथ पेंट करने की प्रक्रिया क्या है। तो देखिए ये हमारा कहलाता है पाउडर कोटिंग। तो पाउडर कोटिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the code number given by for pressure vessel manufacturing exclusively for steel and steel alloy. Pressure vessel निर्माण के लिए विशेष रूप से स्टील और स्टील मिश्र धातु के लिए दिया गया कोड नंबर क्या है। तो ये जो कोड नंबर रहता रहता है पी वन से लेकर पी इलेवन तक। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is the purpose of metal build up on the worn out metal part, यानी कि घिसे हुए धातु के भागों पर धातु के निर्माण का उद्देश्य क्या है। यह कहलाता है to make them good a new and obtain require property, यानी कि उन्हें अच्छा और नया जैसा बनाने के लिए अवसर जरूरी गुणों को प्राप्त करने के लिए। चालीस नंबर क्वेश्चन है, what should be the electrode angle while building up worn out shaft, यानी कि वॉर्न आउट शाफ्ट के निर्माण के दौरान इलेक्ट्रोड कोण क्या होना चाहिए। तो जो इलेक्ट्रोड कोण होना चाहिए सत्तर से अस्सी डिग्री होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट, यानी कि जो मूलभूत इकाई है वह कौन सी है। तो जो मूलभूत इकाई रहता है वह लेंथ, मास और टाइम रहता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, what denotes letter capital M in M K S system. तो एम के एस सिस्टम में जो एम रहता है हमारा मीटर को बताता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। के किलोग्राम या सेकंड को बताता है। कह रहे हैं यहाँ पर what is the product of zero point zero zero three into zero point five, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे दशमलव पाँच का जो गुणनफल होगा, तो देखिए यहाँ पर तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, दशमलव चार अंक पे लग जाएगा, तो ऐसा ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर चौवालीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the definition of ratio, अनुपात की परिभाषा क्या है। तो अनुपात की जो परिभाषा वह है relation of two quantities of the same kind, एक ही तरह की दो मात्राओं का संबंध या अनुपात। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि what will be the RPM of smaller gear if a 180 mm dia meshes with 60 mm dia gear and the bigger gear makes 60 RPM। यदि 180 mm व्यास वाला गियर 60 mm व्यास वाले गियर पर जुड़ा हुआ है और बड़ा गियर 60 आरपीएम से घूमते तो छोटे गियर का आरपीएम क्या होगा। छोटे गियर का जो आरपीएम होगा वो होगा आपका 180 आरपीएम।
अब देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resistance to electric deformation in a cutting tool. धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध करती है? तो ये रहता है हमारा हार्डनेस यानी कि कठोरता रहता है। तो यहाँ पर सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which alloy steel is using for make precise instrument. किस मिश्र धातु का उपयोग कीमती उपकरण वस्तुओं को बनाने के लिए किया जाता है? तो कीमती उपकरण बनाने के लिए जो किया जाता है वह रहता है हमारा इनवार स्टील। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी द्रव्य किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? तो आपको भी पता होगा कि घनत्व इक्वल टू होता है द्रव्यमान बटा आयतन। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is called if a body passes only magnitude or size alone. जिस धातु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहते हैं? तो जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी, ठीक, यानी कि अदिश राशि उसे हम लोग बोलते हैं। जिसमें दिशा भी होता है तो वो हमारा वेक्टर राशि यानी कि सदिश राशि हो जाता है। तो जिसमें परिमाण और दिशा दोनों हो वो हमारा सदिश राशि, और जिसमें सिर्फ और सिर्फ परिमाण हो तो वो हमारा अदिश राशि कहलाता है। पचास नंबर क्वेश्चन है, what is the value for specific heat of water. पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या है? तो पानी की जो विशिष्ट ऊष्मा का मान रहता है वो रहता है एक। अब देखिए यहाँ पर है इक्यावन नंबर का question, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. यानी कि फ़ारेनहाइट स्केल में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो फ़ारेनहाइट स्केल में जो पानी का क्वथनांक होता है वो रहता है हमारा 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बावन नंबर का क्वेश्चन है कि कन्वर्ट माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस सेंटीग्रेड जो है इसको केल्विन स्केल पे बदलना है। तो देखिए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस जो है इसको जब केल्विन में बदलेंगे तो ये हमारा प्लस दो सौ तिहत्तर और ऐड करेंगे तो हमारा केल्विन में बदलेगा, तो वो हमारा माइनस दो सौ तिहत्तर और प्लस दो सौ तिहत्तर ये मिला के जीरो डिग्री केल्विन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर तिरपन नंबर क्वेश्चन है, which is the unit of current. धारा की इकाई क्या है? तो धारा की जो इकाई है वह कहलाता है आपका एम्पियर। देखिए चौवन नंबर क्वेश्चन है, which is very good conductor. सबसे अच्छा कंडक्टर कौन सा है? सबसे अच्छा जो चालक है वह हमारा कॉपर। अब यहाँ पर पचपन नंबर का क्वेश्चन है, what is the resistance of a electric iron if the rating of electric iron is two twenty volt and five hundred watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट है और 500 वाट है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा? तो इसका जो प्रतिरोध होगा वो आएगा छियानवे दशमलव आठ ओम। छप्पन number question, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल छः सौ पच्चीस एम एम स्क्वायर है? ये हो जाएगा आपका पच्चीस एम एम। देखिए संतावन नंबर क्वेश्चन है, what is the perimeter of scalene triangle having side of 40 mm, 20 mm और 28 mm। एक विषमभुज त्रिभुज का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजाओं की माप 40 एम एम, बीस एम एम और 28 एम एम है। तो जो परिमाप होता है वह तीनों भुजाओं का योग होता है, तो 40, 20 और 28 ये मिला के आपका 88 एम एम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, what is the velocity ratio of a wheel and axle if the radii of wheel and axle are तीन सौ पचहत्तर एम एम एंड पचहत्तर एम एम रिस्पेक्टिवली। व्हील और एक्सल का जो वेग अनुपात है क्या होगा यदि व्हील और एक्सल की जो त्रिज्या है तीन सौ पचहत्तर और पचहत्तर एम एम है, तो ये हो जाएगा आपका five. Fifty nine number question है, which is example of first order lever. तो फर्स्ट आर्डर लीवर का कौन सा उदाहरण है? तो फर्स्ट आर्डर लीवर का जो उदाहरण है वह रहता है ए पेयर ऑफ सीजर्स, यानी कि सीजर्स का एक पेयर। साठ नंबर क्वेश्चन है, what is the value of theta if sine theta equal to under root three by two. तो साइन कितने का मान under root three by two होता है? तो आपको भी पता होगा साइन साठ अंश का मान under root three by two होता है। इकसठ नंबर का क्वेश्चन है, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के लिए अगला कदम क्या होता है? तो साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के लिए जो अगला कदम होता है वह रहते है अपीयर एट इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। बासठ नंबर क्वेश्चन है कि fill in the blank with present progressive tense of the verb the train dot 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 through the tunnel. तो क्रिया में वर्तमान प्रगतिशील कार्य काल के साथ रिक्त स्थान भरे, सुरंग के माध्यम से ट्रेन क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर हो जाएगा आपका इज पासिंग, तो is passing option number भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तिरसठ नंबर का क्वेश्चन है, word that pronounced the same as another word but different in meaning is called. कह रहा है वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है होमोफोन्स। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई एक अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है साइबर क्राइम। पैंसठ number question, what is the expansion of F Y I S M S. तो एफ वाई एस एम एस का विस्तार क्या है? तो एफ वाई आई का फुल फॉर्म होता है फॉर योर इंफॉर्मेशन। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन अभिविन्यास में टेक्स्ट पाठ लंबाई वार प्रिंट मुद्रित होता है? तो वो रहता है हमारा पोर्ट्रेट मोड। अब है यहाँ पर देखिए sixty seven number question, the expansion of W A N is. W A N का फुल फॉर्म क्या है? तो वाइड एरिया नेटवर्क होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, wide area network full form है डब्ल्यू ए एन का।
अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है commitment. Option number B correct हो जाएगा। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which one is not an essential characteristic to achieve success. सफलता प्राप्त करने के लिए कौन सा आवश्यक लक्षण नहीं है? तो रहता है हमारा कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication. किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो पुअर कम्युनिकेशन जो माना जाता है वो रहता है मैसेज इज एम्बिजियस यानी कि संदेश अस्पष्ट होना। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salaries, rental, electricity ETC comes under. कच्चे माल की खरीदी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है हमारा वर्किंग कैपिटल, कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, in a economic growth role of entrepreneur is to. आर्थिक विकास में उद्यमी की भूमिका क्या होती है? तो ये रहता है इम्प्रूव पर कैपिटा इनकम यानी कि प्रति व्यक्ति आय में सुधार। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the expansion of ATM is. ATM को फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए एटीएम का जो फुल फॉर्म होता है वह रहता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of this document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए इनमें से कौन सा दस्तावेज स्वीकार्य नहीं है? वो रहता है इनकम सर्टिफिकेट। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the study of living things in relation to their environment is called. उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है इकोलॉजी यानी कि परिस्थितिकी। परिस्थितिकी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, vibration and radiation comes under. कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं फिजिकल हैजर्ड यानी कि शारीरिक खतरों के अंतर्गत आते हैं। सताहत्तर नंबर क्वेश्चन है, under factory act the workers weekly hour should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी को कितने घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए? तो ये होना चाहिए 48, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is an air pollution. निम्न में कौन सा एक वायु प्रदूषक है? तो जो वायु प्रदूषक है वह आपका कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ जो होता है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, total number of popular quantity tools are. लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी है? तो ये होती है सात। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, which formula is correct to quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो जो फार्मूला सही हुआ है Q equal to P by Q, option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, Q equal to P by Q. तो दोस्तों ये था हमारा वेल्डर का ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर। अगर ये पेपर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.